Hello, good evening to all of you. आप सभी का SHANTINIKETAN क्लासेस में स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे Gauss law या Gauss theorem के ऊपर। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, class 12th के लिए तो है ही है इंपॉर्टेंट, और साथ में जो है जेई और नीट का जो प्रिपरेशंस कर रहे हैं उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए भी है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेंगे कि Gauss law होता क्या है सर, फिर Gauss law का जो Gauss theorem या Gauss law है फिर उसका एक बार हम लोग प्रूफ भी देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले एक चीज़, अ, जो सामने डेफिनेशंस लिख ली है उस डेफिनेशंस को समझते हैं और फिर इसका इक्वेशंस भी हम आपको बताते हैं। ठीक है, तो जैसे समझिए यहाँ पे लिखा हुआ है, in a close surface the total electric flux is equals to one by epsilon naught times the total charge. यानी कि एक क्लोज सरफेस में जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो होता है वो चार्ज के one by epsilon naught times के बराबर होता है, यानी one by epsilon naught times of electric charge. ठीक है, तो अब एसेंस यहाँ से ये पता चला कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स वाले लेक्चर्स में हम डिस्कस किए हुए हैं एसेंस कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स का क्या फार्मूला होता है, उसका डेफिनेशंस भी। तो इसमें उसी के आधार पे जो है Gauss law को हम लोग देखेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हमने एक डेफिनेशंस तो देख लिया, अब इस डेफिनेशंस के अकॉर्डिंग जो हम लोगों ने देखा, इसके अकॉर्डिंग जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो होता है यानी फाई जो है वो किसके बराबर है essence, one by epsilon naught times of electric charge, यानी कि क्यू। क्यू यहाँ पे क्या है एसेंस, इलेक्ट्रिक चार्ज है, या उसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, टोटल चार्ज के बराबर, यानी कि फाई इज इक्वल्स टू क्या हो गया essence, Q by epsilon naught भी लिख सकते हैं। ठीक है, एप्सिलॉन नॉट इसका नेम है electric permittivity in air slash vacuum, इसको हम लिख देंगे एसेंस। तो अब इस डेफिनेशंस के अकॉर्डिंग तो हमारा फार्मूला ये आ गया इलेक्ट्रिक फ्लक्स का, लेकिन एसेंस साथ में हमने इसको और अच्छे से समझने के लिए जो है थोड़ा सा डीप नॉलेज के लिए हमने एक और इसमें डेफिनेशंस लिख रखा है। डेफिनेशंस को एक बार देख लीजिए। डेफिनेशंस है कि the surface integral of electric field intensity, जिसको ई वेक्टर से डिनोट करते हैं, in close surface is equals to 1 by epsilon naught times of total charge enclosed by closed surface. यानी ये बार बार क्लोज सरफेस की बात हो रहा है, जनरली हम लोग जो है इसमें स्पेयर की बात करेंगे। अब इसको थोड़ा सा डीप में समझने के लिए हम लोग इसको एक बार इसको आपको डायग्राम से थोड़ा सा बना करके समझाते हैं, फिर उसका इक्वेशंस बताते हैं। तो एक बार डायग्राम आप लोग देखिए।
देखिए यहाँ पे हमने एक सेंटर पे जो है क्यू चार्ज ले लिया है और इस चार्ज से जो है इसका ये आर डिस्टेंस इसका जो है इस स्पेयर का रेडियस है, ठीक है। और यहाँ पे एक स्मॉल एरिया हमने कट कर लिया जो जिसका डायरेक्शन इस, इस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है। अब ये कहीं पे भी आप यहाँ पे भी जो है स्मॉल सेक्शंस ले सकते हैं और यहाँ से भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये भी हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ई का डायरेक्शन और यहाँ पे डी ए का डायरेक्शन। कहीं पे भी और भी ले सकते हैं स्टूडेंट्स, इसको यहाँ पे भी आप ले सकते हैं। यहाँ पे हमने एक स्मॉल सेक्शन यानी स्मॉल एरिया कट कर लिया और इस स्मॉल एरिया से इस डायरेक्शंस में जो है दो चीज आ गया, एक तो आ गया स्टूडेंट्स इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और दूसरा क्या आ गया स्टूडेंट्स डी ए वेक्टर जो इस डायरेक्शंस को रिप्रेजेंट्स कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे डी ए हो गया स्मॉल एरिया एरिया, ठीक है। अब actual meaning of Gauss theorem क्या होता है वो एक बार हम लोग समझते हैं। समझना यह है कि जो ये इस चार्ज से इस क्लोज सरफेस पे जितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स लिंक करता है वो टोटल क्या, क्या कहलाएगा, ये पूरे सरफेस पे, मतलब ये जो सेंटर में चार्ज है ये पूरे सरफेस पे जो है हमारा क्या लिंक करेगा इलेक्ट्रिक फ्लक्स, यानी टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स। और वो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना लिंक करता है सुन, तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है कि close surface is equals to one by epsilon naught times of the total charge enclosed by the close surface, यानी कि उस चार्ज से total one by epsilon naught times जो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स का इस पूरे क्लोज सरफेस पे लिंक करता है, ठीक है। तो ये हमारा जो है एग्जैक्ट जो है डेफिनेशंस या इस थ्योरम्स का मीनिंग यहाँ पे निकल के आ गया। अब क्लोज सरफेस की बार बार बात हो रही है तो क्लोज सरफेस में इसके अकॉर्डिंग भी डेफिनेशन लिख सकते हैं, यानी इस डेफिनेशन का इक्वेशन। तो देखिए क्लोज सरफेस हो गया, अब इस ये किसके लिए कितने के, के बराबर हो जाएगा इसमें, तो ये आपका एक बार हो जाएगा कि अब ये पूरा क्लोज सरफेस है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी यानी कि ये हो गया E dot D A vector जो है, और ये किसके लिंक करेगा स्टूडेंट्स, यानी one by epsilon naught times of charge, यानी कि ये कुछ इस तरीके से इसका डेफिनेशन सेकेंड वाले के अकॉर्डिंग हम लोग इसको एक बार समझ लिए, ठीक है। तो phi is equals to Q one by epsilon naught Q और क्लोज सरफेस पे सरफेस इंटीग्रल हो गया। और ये जो बात हो रही है स्टूडेंट्स ये वैक्यूम के लिए हो रही है, यानी कि ये जो किसके लिए होगी स्टूडेंट्स, वैक्यूम के लिए, ठीक है। और एप्सिलॉन नॉट का जो है, एप्सिलॉन नॉट को एक बार लिख लीजिए, एप्सिलॉन नॉट जो होगा वो इलेक्ट्रिक परमिटिविटी, In air slash vacuum की बात होता है। एयर को भी हम लोग एक वैक्यूम की तरह ट्रीट करते हैं एयर स्लैश वैक्यूम, और इस एप्सिलॉन नॉट का जो वैल्यू होता है वो लिख लीजिए, यहाँ पे लिख देते हैं eight point eight five into ten to the power minus twelve coulomb square divided by newton metre square के बराबर होता है ठीक है। तो ये पूरे Gauss law Gauss theorem का एक एग्जैक्ट डेफिनेशंस है और डेफिनेशंस के साथ में आप उसका एक डायग्राम बना लीजिएगा और उस डायग्राम से इसका एक इक्वेशंस हम लोग जो इस इक्वेशंस को एक बार देख लीजिएगा। अब इसमें जब E vector dot D A vector जो है यानी क्लोज सरफेस इंटीग्रल में जो दिया हुआ है, अब इससे कैसे जो है क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट आता है, यानी वो वहीं पे जो है उसी का नेम हो जाता है कि इस Gauss theorem का प्रूफ कैसे आता है। तो अभी जस्ट इसको एक बार क्या कीजिए, सो नोट डाउन कर लीजिए और इस, इस, या स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, फिर हम लोग जो देखेंगे कि इस Gauss theorem का या Gauss law का प्रूफ क्या होता है, यानी कि इससे ये कैसे वैल्यू आ गया क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट. ठीक है, तो एक बार इसको नोट डाउन कीजिए, फिर इसका प्रूफ बताते हैं। देखिए, और यहाँ पे एक चीज़ और देख लीजिए सर कि यहाँ पे हम लोग देखें कि डी ए, अब इसका प्रूफ में यही डायग्राम से हम लोग का काम चल जाएगा सर। ठीक है, अ, तो एक काम करेंगे, आप लोग तो एक बार थ्योरम में पूरा ये डायग्राम बना लीजिएगा, लेकिन प्रूफ के टाइम में वापस से इसको इसका डायग्राम बनाना है, या फिर से हम इसको बना ही देते हैं, इसको एक बार मिटा देते हैं पूरा। ठीक है, अब हेडिंग लगा लीजिए sir, proof of Gauss theorem, यानी इसका क्या हम लोग देखेंगे sir, proof, proof of Gauss law या Gauss theorem, हेडिंग लगा लीजिए सर। ठीक है, और एक बार डायग्राम देखिए।
इस डायरेक्शंस में एक सेक्शंस कट कर लिए, स्मॉल एरिया जिसका रिप्रेजेंटेशन इस डायरेक्शंस में है, यानी कि यहाँ पे ई वेक्टर और यहाँ पे डी ए, ठीक है। उसी तरीके से आप कहीं भी सेक्शंस कट कर सकते हैं, यहाँ पे भी सेक्शन कट कर सकते हैं। तो यहाँ से एक खींच लीजिए तो यहाँ पे आ जाएगा सेम वही ई वेक्टर और डी ए का रिप्रेजेंटेशन इस डायरेक्शंस में हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे भी सेक्शन कट कर सकते हैं, यानी कि इस पूरे सरफेस पे इस चार्ज के द्वारा कितना फ्लक्स लिंक्ड हो रहा है, वही तो Gauss law कहलाता है। तो आप यहाँ पे से भी कट कीजिएगा तो यहाँ से एक मिला लीजिए, इस डायरेक्शंस में आपका हो गया, ये डी ए का डायरेक्शंस हो गया, सेम डायरेक्शंस में आपका इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है और ये चार्ज इसके क्लोज्ड में है। यानी कि अगर ये चीज, एक चीज और इसमें समझ लेना है स्टूडेंट्स, नोट डाउन करके चाहे तो आप इसको लिख सकते हैं कि अगर जो है इसमें ध्यान देना है कि no charge enclosed by the surface no electric flux. अगर एक भी चार्ज इस सरफेस इनक्लोजेड नहीं होगा तो उस क्लोज सरफेस में कोई भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स नहीं होगा, क्योंकि जब ये सरफेस में enclosed by the surface charge है तभी तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स आ रहा है, और तभी तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फॉर्मूला हम लोग प्रूफ में भी इसका देखेंगे। तो ये पॉइंट्स आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है। और अभी अभी इसका हम लोग देख क्या लेंगे इसमें कि इसका प्रूफ कैसे आता है, तो देख लीजिए यहाँ पे एक सेक्शन कट किए हैं, यहाँ पे भी कट किए, और डीए यहाँ पे क्या हो गया, स्मॉल एरिया, एरिया अगर एरिया ऑफ स्फीयर देखेंगे तो एरिया ऑफ स्फीयर होता है फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर। यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस को हम रेडियस मान लेते हैं, आर स्क्वायर, कोई भी एक सेक्शन हम लोग ले लेते हैं। अब यहाँ पे एक चीज नोट डाउन कीजिए यहाँ पे इस चीज को, और एक चीज बताइए, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और डीए का जो डायरेक्शन है वो सेम डायरेक्शंस में जो है रिप्रेजेंटेशन है। तो यानी कि अगर थीटा का वैल्यू अगर इसमें हम लोग देखेंगे तो थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, किसी में भी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस सेक्शंस पे, तो थीटा का वैल्यू हो जाएगा स्टूडेंट्स जीरो डिग्री के बराबर, ठीक है। अब according to, uh, definitions of Gauss law, अब हम लोग क्या देखे थे, according to Gauss law close integral जो था वो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और डीए वेक्टर का था एसेंस, ठीक है। यानी कि ये इसका क्या हो गया, ये डॉट प्रोडक्ट हो गया। अब इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी डीए का डॉट प्रोडक्ट है तो डॉट प्रोडक्ट होता है तो उसमें कॉस कंपोनेंट आता है, यानी कि अगर इसको हम लोग टोटल लिखेंगे तो इसको लिख देंगे कि close integral of E DA cos theta, ठीक है। थीटा का वैल्यू यहाँ से कितना लेंगे स्टूडेंट्स, जीरो डिग्री, और जीरो डिग्री लेंगे तो cos theta, cos zero degree का वैल्यू क्या कितने के बराबर होता है स्टूडेंट्स, वन के। तो यहाँ पे वैल्यू रख लीजिए, वैल्यू रखेंगे तो हो जाएगा, अ, close integral E डी ए। अब देखिए चाहे तो ई को हम कॉमन पहले ही ले लेते हैं, तो ई को कॉमन ले लेते हैं बाहर और डी ए को रहने देते हैं, और यहाँ पे क्या हो गया कॉस जीरो डिग्री, और कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू वन हो जाएगा, तो ये इक्वेशंस क्या बनेगा ई और यहाँ पे क्लोज इंटीग्रल ऑफ डी ए, और डी ए का इंटीग्रेशन देखिए, डी ए का इंटीग्रेशन हो जाएगा ए, तो यानी कि यहाँ पे क्या आ गया ई इंटू ए, करेक्ट है। यहाँ पे क्या आ गया ई इंटू ए के बराबर आ गया, और ये टोटल किसके बराबर है फाई के, ठीक है। यानी कि फाई का जो वैल्यू यहाँ पे क्या निकल के आया ई इंटू ए। अब ये क्या है ई है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का जो फॉर्मूला है किसी चार्ज के लिए वो होता है, साइड में लिख लीजिए, E is equals to one by four pi epsilon naught Q by R square, ठीक है। ये होता है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का वैल्यू, और एरिया का वैल्यू यहाँ से हम लोग देख लिए हैं सर, एरिया है फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर। तो अब ये ई का और ए का दोनों वैल्यू इस इक्वेशन में पुट करेंगे, यानी यहाँ पे लिख सकते हैं कि the value of E and A putting in this equation, then equation becomes what, E के जगह पे रखें one by four pi epsilon naught into four pi R square, four pi R square के बराबर। तो देखिए यहाँ से फोर से फोर कैंसिल हो गया, पाई से पाई आपका कैंसिल हो गया, तो बचा क्या है स्टूडेंट्स, यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग का बच गया, अ, एक, एक सेकंड स्टूडेंट्स, यहाँ पे one by four pi epsilon naught और साथ में क्यू बाई आर स्क्वायर छूटा हुआ है, तो यहाँ पे साइड में लिख देते हैं यहीं पे into Q by R square और यहाँ पे फोर पाई आर स्क्वायर. तो सेम चीज फोर पाई से फोर पाई कट गया और यहाँ पे एक आर से क्या हो गया फोर पाई आर स्क्वायर है तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, तो बचा क्या है क्यू बाई एप्सिलॉन not, यानी कि क्या हो गया यहाँ पे phi is equals to Q by epsilon naught के बराबर हो गया। तो यहाँ से हम लोग देख लिए कि किस तरीके से Gauss theorem देखे और ये Gauss theorem का पूरा प्रूफ आ गया है। एक बार थोड़ा सा जल्दी से जो एक, एक सेकंड, एक मिनट के अंदर समझा देते हैं, एक बार समझ लीजिए। यहाँ पे हमने लिया जो नेट टोटल फ्लक्स जो था ई डॉट डी ए का जो है डॉट प्रोडक्ट हो गया वेक्टर का, डॉट प्रोडक्ट आया तो E D A cos theta आ गया, करेक्ट है। E D A cos theta आया तो ई कॉमन लिए, डी ए था कॉस जीरो डिग्री के कोई सेम डायरेक्शन में था तो कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू वन, यानी कि ई और ये डी ए का इंटीग्रेशन ए आ गया। ई के जगह पे हम वैल्यू ये वाला रख लिए one by four pi epsilon naught Q by R square, और एरिया के जगह पे जो है हम ये वैल्यू रख लिए फोर पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ से फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर भी कैंसिल आउट हो गया, तो बचा क्या क्यू और यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट, यानी phi is equals to Q by epsilon naught. This is the proof of Gauss theorem या Gauss law, ठीक है सर। तो अभी तो इस लेक्चर्स को हम इतना ही रहने देते हैं, कंप्लीट हो गया। इसके बाद जस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट्स आने वाला है जो एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाएगा और पूछा भी जाता है, एप्लीकेशंस ऑफ Gauss law.
class twelfth में तीन एप्लीकेशंस हम लोग को पढ़ना है स्टूडेंट्स, वो तीनों ही एप्लीकेशंस जस्ट इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर्स में हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। अभी के लिए इसको क्या कीजिए स्टूडेंट्स, नोट डाउन कर लीजिए। मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेक्चर्स वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिए students. Tata bye bye, see you.